हेलो एवरीवन, अगर आपको भी आपके हाथ पैरों में शून्यपन आता है, सुइयां चुभोती हैं या फिर आपके हाथ पैर पूरे तरीके से सुन्न हो जाते हैं, आपको काम करने का मन नहीं करता है या फिर आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, आपको लगता है कहीं पैरालिसिस जैसी प्रॉब्लम तो नहीं है, आपको लगता है शरीर के अंदर खून की कमी तो नहीं है, विटामिन्स की कमी तो नहीं है, ऐसी कौन सी कौन सी चीज़ें को सेवन करना चाहिए जिससे ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए दूर हो जाए। सो हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर लोकेंद्र आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा किस तरीके से आप इस समस्या को हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं, ऐसी कौन सी कौन सी दवाइयां आप उपयोग कर सकते हैं या फिर आप ऐसा कौन सा घरेलू उपाय कर सकते हैं जिसकी मदद से आपकी समस्याएं हमेशा के लिए खत्म हो जाएं या ठीक हो जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। लेकिन शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इस तरह की इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिलती रहेगी। सो, सबसे पहले अगर हम बात करें ये प्रॉब्लम्स आपको होता क्यों है और इसके कारण क्या होते हैं। देखिए, सबसे पहला कारण होता है शरीर के अंदर खून की कमी होना। अगर किसी को खून की कमी है तो आपके शरीर में या हाथ पैरों में सुइयां चुभोने जैसी सेंसेशन आपको मिल सकते हैं या फिर आपके हाथ पैर सुन्न हो सकते हैं, क्योंकि जब शरीर के अंदर खून की कमी होती है तो ऑक्सीजन का संचालन कम हो जाता है, खून का भी संचालन कम हो जाता है, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिल सकती है और हाथ पैर ठंडे भी हो सकते हैं। इसका दूसरा कारण होता है शरीर के अंदर विटामिन्स की, मिनरल्स की कमी होना। अगर शरीर के अंदर विटामिन्स की कमी है तो ऐसी स्थिति में आपका जो नर्वस सिस्टम होता है वो वीक हो जाता है और जब नर्वस सिस्टम वीक होता है, नर्व्स वीक होते हैं, तो सेंसेशन आने जाने में, भेजने में और ले जाने में नर्व्स को प्रॉब्लम होती है। ऐसी कंडीशन में भी दिक्कतें आती हैं। इसके अलावा तीसरा कारण होता है नस का ब्लॉकेज होना। अगर नसों में ब्लॉकेज है, नर्व्स में अगर ब्लॉकेज रहता है, जैसे आपने कभी महसूस किया होगा कि सिर के नीचे हाथ रख कर हम सो गए या फिर कोई ऐसी एरिया या कोई ऐसी वजह से हमारा आगे का हिस्सा ब्लॉक हो गया तो यहाँ पर सेंसेशन नहीं आएगा कुछ देर के लिए। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि यहाँ से हमने ब्लॉक कर दिया, उसकी वजह से भी प्रॉब्लम होती है। जैसे आपने आमतौर पर कई बार देखा होगा, जैसे हम हाथ रख के सो गए तो उसकी वजह से हमारा हाथ सुन्न हो गया, या फिर हम कोई दूसरे पॉस्चर में बैठ गए जिसकी वजह से हमारा पैर सुन्न हो गया, तो वो नस के ब्लॉकेज की वजह से भी ऐसा होता है। इसके अलावा चौथा कारण होता है किसी प्रकार की बीमारियां होना या फिर कोई एक ऐसी हैबिट होना जिसकी वजह से आपको ये प्रॉब्लम हो रही है, जैसे अल्कोहल।
अल्कोहल वाले लोगों में सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है, उनका ब्लड सर्कुलेशन पुअर होता है और ऐसी स्थिति में उनको सुइयां चुभोने जैसी प्रॉब्लम्स होती है और ये प्रॉब्लम उनको लंबे समय तक परेशान करती है। और इसके अलावा पांचवा कारण विटामिन बी ट्वेल्व की कमी होना। अगर किसी को विटामिन बी ट्वेल्व कम है तो ऐसी स्थिति में नर्व्स वाली जो वीकनेस होती है वो आना स्टार्ट हो जाती है, जिसके कारण ये समस्या आना स्टार्ट हो जाती है। अब अगर हम बात करें इसे कैसे ठीक किया जा सकता है, ऐसी कौन सी कौन सी दवाइयां हैं, ऐसे कौन से कौन से उपाय हैं जिन्हें करने से आपकी प्रॉब्लम्स हमेशा के लिए ठीक हो जाए। और जिनका शुगर बड़ा होता है, जिनका शुगर बढ़ने की वजह से जिनको डायबिटीज होती है, ऐसी कंडीशन में भी ये होना स्टार्ट हो जाता है। जिनको लिवर प्रॉब्लम्स होती है, लिवर काम कम कर रहा हो, ऐसी स्थिति में भी समस्याएं मरीजों को देखने को मिलती हैं। है कि इसे आप कैसे ठीक कर सकते हैं, इसका क्या इलाज है और कौन से कौन से ऐसे उपाय हैं जिनकी मदद से आप इन्हें ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहली चीज तो आपको ये पता लगाना होगा कारण क्या है। अगर खून की कमी है तो इसका पता लगाने के लिए आप सीबीसी करवाइए। अगर विटामिन बी ट्वेल्व का पता लगाना है तो आपको एक विटामिन बी ट्वेल्व का टेस्ट कराना चाहिए। अगर आप अल्कोहलिक हैं तो आपको एक लिवर का टेस्ट कराना चाहिए। अगर आपको इनमें से कोई प्रॉब्लम नहीं है तो डायबिटीज़ का टेस्ट कराइए, डायबिटीज़ में पता लग जाएगा कि ब्लड शुगर बढ़ा तो नहीं है। तो ये सभी चीज़ों का एक ऐसा कॉज पता लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है जिसे हम सीधे तरीके से उसके शरीर के अंदर जाने से रोक सकते हैं या फिर हम उस कॉज को हटा सकते हैं। तो अगर इनमें से कोई कॉज है, जैसे विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है शरीर के अंदर, तो सबसे पहला इलाज क्या है, विटामिन बी ट्वेल्व लेना स्टार्ट कर दीजिए। अब अगर आप कहेंगे विटामिन बी ट्वेल्व कहाँ मिलेगा, तो विटामिन बी ट्वेल्व हरी सब्जियां हैं, आपको हरे पत्तेदार सब्जियां हैं, इसके अलावा सैलेड्स हैं, इनके अंदर विटामिन बी ट्वेल्व की बहुत अच्छी मात्रा पाई जाती है। इनका सेवन करने से आपके शरीर के अंदर विटामिन बी ट्वेल्व की कमी नहीं होगी, तो ये समस्याएं भी आपको नहीं होंगी। दूसरा इलाज, जिनको लिवर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है या अल्कोहल की वजह से प्रॉब्लम्स है, तो उनको आप कोशिश करिए अल्कोहल छुड़वा दीजिए। अगर अल्कोहल नहीं छोड़ सकते हैं तो लिवर मजबूत करने की दवाइयां या फिर लिवर मजबूत करने के उपाय कर सकते हैं, जिससे कि इस प्रॉब्लम से छुटकारा मिल सकता है। तीसरा इलाज ये है कि आपको अपनी डाइट पर पूरे तरीके से ध्यान रखना होगा। सुबह शाम आप एक गिलास दूध पीजिए, विटामिन्स वाली दवाइयां आप ले सकते हैं, मल्टीविटामिन्स के टैबलेट ले सकते हैं। होम्योपैथी में भी बहुत सारी मल्टीविटामिन्स की टैबलेट्स आती हैं, उसका भी आप सेवन कर सकते हैं। और साथ ही साथ होम्योपैथी में एक जेल्सीमियम मेडिसिन आता है, जेल्सीमियम मेडिसिन 30 पोटेंसी में 4 बूंद सुबह, 4 बूंद शाम को और 4 बूंद दोपहर आप लीजिएगा। एक चम्मच पानी के अंदर आप इन 4 बूंद को डाल लीजिए और इसे आप दिन में 3 बार उपयोग करिए, यानी सुबह 4 बूंद, दोपहर 4 बूंद और शाम को 4 बूंद, जिससे ये समस्या से आपको छुटकारा मिल जाए। जिनका डायबिटीज हाई है वो डायबिटीज कम करने की दवाइयां ले सकते हैं। जैसे होम्योपैथी में डायबोनिल टैबलेट्स आती है और डायबोनिल टैबलेट्स को लेने से डायबिटीज की जो प्रॉब्लम होती है, हाई ब्लड शुगर जो होता है वो धीरे-धीरे कम हो जाता है। इसकी अगर हम बात करें तो 4 टैबलेट सुबह, 4 टैबलेट दोपहर, 4 टैबलेट शाम को ले सकते हैं। जिनका अगर बॉर्डर लाइन है या जिनका ज़्यादा हाई है जो है वो ठीक हो सके और नॉर्मल हो सके। अगर हम बात करें इनके अलावा भी अगर कोई हमें उपाय करना हो तो कैसे आप इसे ठीक कर सकते हैं, तो आप डाइट पर ध्यान रखिए। हरे पत्तेदार सब्जियां आप डाइट में शामिल कर दीजिए। अब देखिए, आप ये नहीं कह सकते हैं कि सर हरी पत्तेदार सब्जियां हैं, हमने 10 दिन से खा रहे हैं और हमें कोई आराम नहीं है। ये आपको लगातार 2 से 3 महीने खानी पड़ेगी। जब ये लगातार आप खाएंगे, शरीर में ये कंटिन्यूसली जाएगा तो आपके शरीर के अंदर इस समस्या से निजात मिल जाएगी और विटामिन बी ट्वेल्व की जो डेफिशिएंसी थी वो पूरी हो जाएगी। और ये जब विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी पूरी हो जाएगी तो ये समस्याएं आपको नहीं होंगी। तो आपको ध्यान रखना है, अगर आपको इस समस्या से बचना है तो ये 3 से 4 उपाय मैंने आपको बताए। सबसे पहला उपाय, आप जेल्सीमियम 30 पोटेंसी में ले सकते हैं, उसके 4 बूंद सुबह, 4 बूंद दोपहर, 4 बूंद शाम को ले सकते हैं। 1 चम्मच पानी के साथ में लीजिएगा। इसके अलावा डायवोनिल टैबलेट्स 4 टैबलेट सुबह, दोपहर और शाम को ले सकते हैं। जिनका बहुत ज्यादा डायबिटीज बढ़ा है, अगर डायबिटीज बढ़ने की वजह से हो रहा है, जिनको लिवर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं वो लिवटी टैबलेट ले सकते हैं या फिर लिवटी सिरप ले सकते हैं, 10 एम एल सुबह, 10 एम एल शाम को। जिनको अल्कोहल से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है वो अल्कोहल छोड़ने की कोशिश करें और ऐसी चीजें खाएं जो आपके लिवर को मजबूत करती हैं। सो होप ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा, बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा और घरेलू तरीके से घर पर रह करके आप इससे ठीक कर सकते हैं और आप इन समस्याओं से बच सकते हैं।